Black hole, इसके बारे में आप जानते ही होंगे, ये अपने आप में ही एक मिस्ट्री है और साथ ही इंटरेस्टिंग भी। लेकिन क्या black hole से भी कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है? इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग इसका ट्विन White Hole है। White Hole जिसने साइंटिस्ट की ज़िंदगी में भौकाल मचा दिया है। आइए जानते हैं क्या है ये तड़कती फड़कती चीज़। White Hole अभी स्पेस टाइम एंड सिंगुलरिटी का हाइपोथेटिकल रीजन है। स्पेस टाइम का मतलब होता है थर्ड डायमेंशन में फोर्थ डायमेंशन टाइम का ऐड होना, और सिंगुलरिटी का मतलब होता है कि एक छोटे से पॉइंट पर ही पूरा मैटर कंसंट्रेट हो जाना। White Hole के पास भी मास, चार्ज एंड बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि black hole के पास भी होती हैं, लेकिन एक चीज़ है जो कि इसे black hole से डिफरेंट बनाती है, वो है कि black hole अपनी तरफ सभी ऑब्जेक्ट को, इवन लाइट को भी अट्रैक्ट करता है। वहीं White Hole अपने अंदर की सभी चीज़ों को बाहर फेंक देता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट White Hole के अंदर एंटर भी करता है तो भी वो कभी White Hole के event horizon तक नहीं पहुंच सकता। स्टीफन हॉकिंग ने ऐसा कहा था कि super massive black hole सभी galaxy के सेंटर में होते हैं और कोई भी galaxy इसके बिना नहीं बन सकती। लेकिन इस चीज़ पे आर्ग्यूमेंट ये है कि super massive black hole ही एक्चुअली में White Hole है। अब बात करते हैं कि इतनी डिस्टिंक्टिव चीज़ का ओरिजिन कैसे हुआ। White Hole के एग्जिस्टेंस की पॉसिबिलिटी ईयर 1964 में रशियन साइंटिस्ट आइगर नोविकोव ने दी थी। थियरी ये थी कि White Hole आइंस्टाइन की फील्ड इक्वेशन जो कि E equal to M C square है, उसी का सॉल्यूशन है। बट अभी तक White Hole की कोई इमेज क्यों नहीं है, क्यों इसे ऑब्जर्व नहीं कर सकते? इसका आंसर है कि White Hole को सिर्फ गामा रे बस्ट में ही ऑब्जर्व किया जा सकता है। इसके ऊपर बहुत सारे साइंटिस्ट ने अपनी भी थियरी दी है। वो थियरी है कि जब कोई पार्टिकल black hole में एंटर करता है और जब वो black hole के event horizon से निकलता है, तभी उसी black hole के event horizon से White Hole का इंटीरियर रीजन अटैच रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि white hole and black hole आपस में अटैच हैं। और जैसे दो इंटीरियर रीजन है, क्या उसी टाइप से दो एक्सटीरियर रीजन भी हैं जो कि दो डिफरेंट universe को आपस में ज्वाइन करते हैं? इसका आंसर अभी तो हमारे पास नहीं है, लेकिन प्रोबेबली फ्यूचर में ज़रूर होगा। अगर कोई ऑब्जेक्ट black hole में एंटर करके उसके event horizon तक पहुंचता है तो वो black hole की सिंगुलरिटी को हिट करेगा, तो वहाँ पे दूसरे universe का गेट हो सकता है और शायद नहीं भी, क्योंकि एक universe में मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज होती हैं एंड हर galaxy के सेंटर में एक black hole होता है। तो क्या दूसरे universe के लिए दूसरे black hole में गेट होगा, या फिर जितने black hole हैं उतने ही डिफरेंट universe होंगे? कुछ साइंटिस्ट का ऐसा भी कहना है कि जब black hole बनता है तब एक बिग बैंग होता है और जो कि नया universe बनाता है, और यही universe पेरेंट universe के लिए White Hole है। ए रेटर एंड एस हेलर, ये दोनों साइंटिस्ट ने ऐसा कहा था कि big bang itself is a white hole, और ऐसा भी कहते हैं कि white hole is the reverse of black hole. White hole के कॉन्सेप्ट ने साइंटिस्टों की ज़िंदगी नरक बना दी है। मतलब हर कोई बस थियरी दे रहा है और ज्ञान पे ले जा रहा है, सच्चाई किसी के पास है ही नहीं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
White hole की मिस्ट्री फ्यूचर में प्रोबेबली सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको लगा हो कि हमने आपको कुछ इंपॉर्टेंट knowledge दी है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव और बच्चों तक जरूर पहुंचाएं। जय हिंद, जय भारत। black hole की ओरिजिन और क्वेजर के बारे में इंफॉर्मेशन के लिए इस वीडियो को जरूर देखें।